नमस्कार दोस्तों पूरा प्रोग्राम आप अंते तक देखें और अपनी राय अवश्य देए आज चार नौवंबार सन दोजार बीस अंक चार का प्रत्रिद करता है राहू जो की दोजार बीस और डे दोनों का ही कारक अंक है दोजार बीस का ग्यारवा महिना यानि नवंबर माहा अंक दो जो की चंद्रमा का कारक है चंद्रमा राहू दोनों का अद्बु सयोग बजारों में देखने को मिल रहा है और आज गोचर यानि ट्रांजिट के अंदर चंद्रमा और राहू दोनों एक साथ बैठे वे हैं व्रशव राशी में सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि आज की ग्रहिस्तिती किस प्रकार है राहू और चंद्रमा दोनों व्रशव राशी के अंदर हैं और चंद्रमा राशी परिवर्तन करेंगे आज देवरू ब्रसपती धनू राशी में शनी मकर राशी में मीन राशी के अंदर वक्रवस्ता में मंगल और मीन से 180 डिगरी दूरी पर कन्या राशी जहां पर दैत्ते ग्रू शुक्र विराजमान हैं सूर्य तुला राशी के अंदर बुद्ध ग्रह के साथ यूती कर रहे हैं और केतु वरश्चिक राशी के अंदर हैं यह सब ग्रह सयोग बजारों के अंदर अधभुत रचना कर रहे हैं जबर्दस्त उतार चड़ाव बजारों को शुरुआत पे ही देखने को मिल सकता है बहुत महतापुन अंतराश्टिय पॉलिटिकल इवेंट यूएस प्रेसिडेंशल इलेक्शन 2020 भी अपनी चरम सीमा पर है वोटों की गिंती शुरू हो चुकी है क्या संभावनाएं बनेगी बजारों के अंदर ये बहुत महतापुन है कल दोस्तों हमने आपको तेजी की वविश्वानी दी थी और शेर बजार और कमोडिटी बजार के अदर जबर्दस्त तेजी दर्ज भी होई एग्रो कमोडिटीज के अंदर हमारी सभी वविश्वानी सत्य सावित हुई और गोल्ड और सिल्वर के अंदर भी जबर्दस्तेजी दर्ज हुई सिल्वर ने 62,700 से उपर का इस्तर देखा गया और गोल्ड के अंदर भी 1917 यूज डॉलर का उचा इस्तर देखा गया आपको याद होगा जो हमने आपको कल स्टॉक्स के अपर चर्चा करने को कहे था बैंकिंग स्टॉक्स जबर्दसर मुवमेंट रही श्टील स्टॉक्स ने जबर्दस मुवमेंट दिया और सर्सों ने भी उपर का रुख दिखाया आज क्या संभावनाहीं बन सकती है ऑप वी आगे रह सकते हैं आ भी जीत सकते हैं आप भी विशलेशन कर सकते हैं एस्ट्रो रिसच का आप ममारे ऊंलांग कोर्स के अंदर दोरान और लिए ऐड्मिशन्लाइव क्लासिस गुर्स के अंदर आप अड्मिशन स्टाक्स के अंदर आप कर सकते हैं। आज इसम पर करें। आज क्या संभाव नहीं बन रही है। दोस्तो आज स्टील सेक्टर के उपर नजर रखी जा सकती है। और आप नजर रख सकते हैं होटल सेक्टर के उपर आप नज़र रख सकते हैं entertainment sectors के उपर आप टाटा Steel, Steel Authority of India, ONGC, Reliance Industries के उपर नज़र रख सकते हैं इसके अंदर सकारात्मक रूखनाने की संभावना है दोस्तों याद कमूडिटी बजार के अंदर, चांदी के अंदर और सोने के अंदर कल जबर्दस्त मुनाफ़ा कमाया उमीद है कि आपने इसका भरपूर लाव उठाया होगा आने वाले तीन से चार दिन के अंदर बहुत महतवपुन उतार चड़ाव सोने चांदी में आने के संभावना है क्या ये तेजी पकड़ी रहेगी या फिर नीचे गर जाएंगे आप संपर कर सकते हैं पेड कलाइंट्स के लिए दोस्तों आज जो संभावनाएं बन रही हैं एग्रो कमोटिटीज के अंदर लाल मिर्च के अंदर बड़ी तेजी की संभावनाएं नजर आ रही हैं इस पर विशेश क्याल रख सकते हैं दोस्तों इसके अतले गवाड सीट के अंदर भी कल हमारी भविश्वानी अक्षरत सत्ते साबित हुई जीरा भी हमारी भविश्वानी के अधार पर चला उमीद है कि आपने इसका भरपूर लाब उठाया होगा आने वाले सब वाड जबरदस मुवमेंट की संभावना है क्या ये तेजी दिखाएगी अमंदी आप संपर कर सकते हैं All the very best, good luck, happy trading